Hello friends, welcome back to my channel. मैं SMITA. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ pantry आप किस तरह से organize कर सकते हैं। मेरी ये कैबिनेट है, इसमें मैं अपनी pantry organize करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और आपको पसंद आएगा।
किसी भी स्पेस को अगर आप अच्छे से organize करना चाहते हैं तो उसे स्टेप बाय स्टेप करें, तभी आपको फाइनल रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग मिलते हैं। तो चलिए फर्स्ट स्टेप है यहाँ पे pantry organize करने के लिए। जिस भी स्पेस पे आप अपनी pantry रखते हैं, वो कोई कैबिनेट हो सकती है, सेल्फ हो सकती है, तो उसको आप पूरा एम्प्टी कर लें ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि आपको करना क्या है और रखना किस तरह से। सेकंड स्टेप आता है, जो भी कंटेनर्स हम यूज़ कर रहे हैं पहले से उनको आप एक बार एम्प्टी कर लें, क्योंकि काफ़ी सारी दालें ऐसी होती हैं कि अभी मानसून सीज़न ख़त्म हुआ है तो कीड़े लगने के चांसेस होते हैं। तो इस टाइम पे जब आप रीऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं किसी स्पेस को तो आपको उसको चेक करने का भी चांस है। तो मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी दालों को धूप दिखा दी है प्लेट में डालकर, और जितने भी ये कंटेनर निकले हैं इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे। मेरे ये कंटेनर टपरवेयर के हैं, तो इनको clean करने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बेकिंग सोडा लिया है और उसके साथ लिया है थोड़ा सा डिटर्जेंट, और ये बॉटल में मैंने विनेगर रखा है तो थोड़ा सा विनेगर मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। इस तरह से एक पेस्ट लाइक हो जाएगा। जिस तरह के भी प्लास्टिक के कंटेनर आप यूज़ करते हैं या ग्लास के किचन में रहते हैं तो चिकनाई काफ़ी आ जाती है, तो इस तरह का जो ये सोल्यूशन बन जाता है ये इस तरह के डिब्बों को clean करने के लिए बहुत ही इजी रहता है। यहाँ पर जो पुराने स्टिकर भी लगे हुए हैं उन्हें भी मैं हटा रही हूँ, क्योंकि दोबारा से री organize करेंगे तो किस बॉक्स में क्या आएगा वो सारा चीज़ दोबारा से अरेंज कर रही हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से कर लेंगे।
एक बार जब हमारे कंटेनर सारे अच्छे से clean हो जाएं, उन्हें आप सन ड्राई कर लें। उसके बाद उन्हें ड्राई करके आप कोई भी जो सामान उसमें रखना है वो आप रिफ़िल कर लें। तो यहाँ पर ये दालें भी मैंने सुखा ली थी, तो ये भी अब clean है, इनको मैं इसमें रिफ़िल कर रही हूँ। इस टाइम पे जब आप इस तरह से अरेंज कर रहे हैं तो आप डिसाइड कर लें कि किस कंटेनर में आपने क्या रखना है और किस तरह से उन्हें अरेंज करना है, उसी के अकॉर्डिंग आप उनको रिफ़िल करें। तो यहाँ पर जो ये स्क्वायर कंटेनर हैं सारे मेरे पास, उनको मैं पल्सेस वगैरह को अरेंज करने के लिए यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये एक के जी या डेढ़ के जी या दो के जी के हिसाब से ही मेरे घर पर आती हैं। तो इस तरह से ये सारे कंटेनर मैंने फिल कर दिए हैं। इन कंटेनर्स को फिल करने के बाद बहुत ज़रूरी है कि आप इनको प्रिवेंट कर पाएँ जो इंसेक्ट वगैरह आ जाते हैं दालों में, उसके लिए। तो यहाँ पर अभी हमने इनको धूप भी दिखाई है, तो अच्छे से ये ड्राई और clean है सारी दालें। तो इस टाइम पे आप इसमें ऐड कर दें इस तरह की ये डाबर की पारद टिकली आती है और ये इंसेक्ट को दूर रखती है दालों से, चावल वगैरह में भी आप डाल सकते हैं। इसको आप इस तरह से किसी कॉटन कपड़े में दो या तीन गोलियां डाल के अपनी दालों में रख सकते हैं, या फिर जैसे मैंने टिश्यू पेपर के अंदर रोल की हैं उस तरह से आप कर सकते हैं। और इस तरह से रखने से दालें काफ़ी टाइम तक फ्रेश रहती हैं, ख़राब नहीं होती हैं। इन गोलियों को आप डायरेक्ट कभी नहीं डालें, अदरवाइज़ कभी आप दाल बना रहे हैं और आप इसको भूल जाएं कि आपने इसमें गोलियां डाली हुई हैं तो वो आपके खाने में जा सकती हैं। इस तरह से टिश्यू पेपर के अंदर रोल करते हैं या कोई कॉटन के कपड़े की पोटली बना देते हैं तो वो ज़्यादा कन्वीनियंट रहता है। इस टाइम पे सही टाइम है अपनी सारे कंटेनर्स को रिफ़िल करने का। जो दालें आपस ख़त्म हो गई हैं या जो स्टॉक में आपके घर पर पड़ी हुई हैं उन्हें आप कंटेनर में इस तरह से फिल कर लें। और आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं कि क्या सामान ख़त्म हो गया है, क्या लाना है, तो आप इस टाइम पे अपनी लिस्ट भी रेडी कर सकते हैं। कंटेनर हमारे फिल हो चुके हैं। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है लेबलिंग। लेबलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि इससे हमारी किचन organize तो लगती ही है, साथ ही हम इसको बहुत लंबे टाइम तक organize रख सकते हैं। क्योंकि अगर लेबल है चीज़ों पे तो आप उसको, अगर वो अनऑर्गेनाइज भी हो रही है या वो किसी और जगह पे चली गई है तो आप उसको बहुत आसानी से उसकी स्पेस पर पहुंचा सकते हैं और अगेन अपनी किचन को organize रख सकते हैं। क्योंकि organize करना तो एक दिन या दो दिन का काम है, बट आपकी किचन कितनी जल्दी मैसी हो जाती है वो आप सभी जानते होंगे। एक भी कंटेनर इधर से उधर हो गया तो फिर सारी किचन आपकी डिस्टर्ब हो जाती है, फिर उसे ढूंढने में काफ़ी टाइम लगता है। और एक और फ़ायदा होता है इस तरह से लेबल करने का कि आपको चीज़ बहुत ईजीली दिख जाती है। आप इस बात से एग्री करेंगे, कई बार किचन में सामान हमारे सामने होता है और हमें वो दिखाई नहीं पड़ रहा होता है, तो इस तरह से लेबल होता है, साथ ही कंटेनर मेरे ट्रांसपेरेंट है, तो दो चीज़ें जब एक साथ आपको दिखेंगी तो मिस होने के चांसेस कम रहते हैं।
तो यहाँ पर मैंने ये प्रिंट करा लिए थे दालों के सारे नेम और उसके बाद मैंने चौड़े वाले सेलो टेप के ऊपर इसे इस तरह से उल्टा रखा है और फिर इसको इस तरह से चिपका दिया है। ये कहीं नहीं जाते हैं, आपके साल भर भी आप उनको clean भी करते हैं अगर केयरफुली तो ये हटते नहीं हैं। बहुत आसानी से आप इसके ऊपर वाइप भी कर सकते हैं अगर गंदे होते हैं कंटेनर तो। इस तरह से ये एक मेथड था। दूसरा मेथड आप इस तरह से कर सकते हैं, आप इनको स्टिकर की तरह प्रिंट करा सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे टी कॉफ़ी शुगर के लिए कराए हैं। ये वाले ग्लास कंटेनर अगर आपके हैं तो उसके ऊपर बहुत ही सुंदर लगते हैं और इनको आप बिल्कुल मार्केट में जो स्टिकर मिलते हैं उस तरह से रेडी कर सकते हैं। तो उसके लिए मुझे सेलो टेप चाहिए, ये स्टिकर चाहिए जो मैंने प्रिंट कराए हैं और चाहिए गर्म पानी। तो सबसे पहले जो स्टिकर हमने बनाया है उसको इस तरह से सेलो टेप के ऊपर उल्टा रखेंगे ताकि जब आप फ्रंट साइड से देखें तो वो सीधा लगे। तो इसी तरह से सारे स्टिकर जो भी मैंने बनाए हैं वो सेलो टेप के ऊपर इस तरह से उल्टा रख के मैं ये शेप इस तरह से कर लूँगी। एक्स्ट्रा सेलो टेप की आपको ज़रूरत नहीं है, जितना स्टिकर है बस उतना ही। और इसको अपने गर्म पानी में डिप करके छोड़ना है। आप इसको पाँच से दस मिनट Maximum छोड़ें, उससे कम टाइम में भी ये हो जाता है। और उसके बाद जितने भी स्टिकर आपको बनाने हैं वो इसी तरह चिपका के मैंने बना दिए हैं। इन केस आपके पास ये सेलो टेप छोटी है तो आप दो लेयर भी उसकी कर सकती हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे जब मैंने इसे छोड़ा है तो जो नीचे पीछे का पेपर है उसको आप इस तरह से गर्म पानी में रब कर लें तो ये बहुत अच्छे से clean हो जाता है और ये हमारा स्टिकर रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से इनको थोड़ा सा ड्राई अप कर लें और जितना भी ये पेपर है वो सारा आपने निकाल देना है, जस्ट आपको स्टिकर स्टिकर उसमें रखना है। तो इस तरह से सारे मैंने ये रेडी कर लिए हैं और इसके बाद जो साइड से एक्स्ट्रा हमारे पास सेलो टेप इसमें है उसको हम कट कर लेंगे। जो हमने ये ब्लैक ब्लैक वाला एरिया है, बस जितना ये डिज़ाइन आ रहा है स्टिकर की तरह वही बस हमें रखना है और इस तरह से इसको सारा कट करके एक फिनिश लुक दे देंगे। इसके बाद ये स्टिकर सारे इस तरह से रेडी हो जाएंगे। ये देखिए स्टिकर सारे हमारे रेडी हो गए हैं, ड्राई भी हो गए हैं। अब आपको जिस भी जगह पे इनको स्टिक करना है वहाँ पर इसको एक बार चेक करके देख लें कि किस तरह से इसका लुक आ रहा है। तो आप देख सकते हैं ये शुगर के कंटेनर में मैंने इस तरह से इसको लगा दिया है। और अब इसको चिपकाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं फेविकॉल का। फेविकॉल इसके ऊपर लगाएंगे और इसको इस तरह से स्टिक कर देंगे, इसमें कोई बबल नहीं आना चाहिए। और फिर इसको हम रखेंगे ड्राई करने। आधे एक घंटे में ये आपका स्टिकर बिल्कुल अच्छे से स्टिक हो जाएगा। और ये स्टिकर अभी भी मेरे बहुत सारे कंटेनर पर लगे हुए हैं। ये स्टिकर एक बार अच्छे से सेट हो जाए तो ईजिली नहीं निकलते हैं, आप इसके ऊपर इन्हें वॉश भी कर सकते हैं। तो आप इस तरह से ट्राई कर सकते हैं या फिर जैसे प्रिंट मैंने किए उस तरह से कर सकते हैं, या फिर ख़ुद से वाइट पेपर के ऊपर नाम लिख के आप इस तरह से सेलो टेप की हेल्प से स्टिक कर सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छे लगते हैं और पर्सनल टच आता है।
नेक्स्ट स्टेप है इनको रीअरेंज करना कैबिनेट में या फिर जो भी आपकी pantry यूनिट है, इनको रीअरेंज करने के लिए यहाँ पर मेरा एक सजेशन है कि आप इनको हमेशा एक तरह के कंटेनर एक कैबिनेट में रखें ताकि एक सिमेट्री बनी रहे। कोशिश करें कि आपके कंटेनर इस तरह के हों कि एक के ऊपर एक वो रखे जा सकें ताकि वो आपकी स्पेस काफ़ी सेव करें। तो यहाँ पर जो बड़े कंटेनर हैं वो मैंने पीछे रखे हैं और छोटे वाले आगे, ताकि मुझे सारी चीज़ें अच्छे से दिखें। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि अगर आपको स्पेस की कमी है, आपको थोड़ी चीज़ें और ऐड करनी है, तो आप वो चीज़ें पीछे रख दें जो आप कम यूज़ करते हैं और जो ज़्यादा यूज़ करते हैं उन्हें आगे रख सकते हैं। तो इस तरह से करने के लिए आपकी जो ये स्टैकेबल कंटेनर होते हैं जो एक के ऊपर एक आप बहुत आसानी से रख सकते हैं, वो बहुत काम आते हैं। और यहाँ पर कोशिश करें कि जो राउंड कंटेनर हैं तो फिर सारे ही राउंड आप यूज़ करें एक कैबिनेट में, और अगर स्क्वायर हैं तो स्क्वायर ही यूज़ करें पूरी कैबिनेट में, तो स्पेस काफ़ी बचती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब मैंने इनको ऊपर रखा है तो काफ़ी सारी स्पेस मेरे पास आ गई है, क्योंकि अभी काफ़ी सारी दालें इसमें मिसिंग हैं और विंटर्स में और भी नई दालें आती हैं। तो पीछे मैंने कुछ पैक्ड दालें रख दी हैं जो मुझे अभी यूज़ नहीं करनी। साथ ही मैंने एम्प्टी कंटेनर रखे हैं ताकि जब नई दालें आएँ तो मैं उन्हें रिफ़िल कर पाऊँ। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है कैटेगराइज करना। जैसे कि मैंने फर्स्ट सेल्फ पे सिर्फ दालें रखी हैं, दालों के अलावा कुछ नहीं रखा है। तो नेक्स्ट स्टेप में रखने के लिए मैं सिर्फ ब्रेकफास्ट आइटम रखूँगी, तो उसके लिए भी मैं इसी तरह से ये कंटेनर फिल कर रही हूँ और इसे मैं सेकंड सेल्फ पे अरेंज करूँगी। तो इस तरह से अगर आप कैटेगरी वाइज रखते हैं, जैसे पास्ता, सूजी, ये सारी चीज़ें ब्रेकफास्ट के लिए यूज़ होती हैं, तो इन्हें आप एक जगह पे रखें तो जब आप ढूँढने लगते हैं तो आपको वो उसी स्पेस पर मिलती हैं। इस तरह से काफ़ी टाइम बचता है, कन्वीनियंट रहता है उन्हें निकालना। तो आप इस तरह से कैटेगराइज ज़रूर करें। तो यहाँ पर घर पर जो भी अगर आप एक कैबिनेट में रख रहे हैं, चाहे अलग-अलग कैबिनेट में भी रख रहे हैं, तो आपको अगर पता होता है कि उस कैबिनेट में आपका सिर्फ दालें हैं या उस कैबिनेट में आपका सिर्फ ब्रेकफास्ट आइटम है, तो वो बहुत कन्वीनियंट रहता है लेना। तो यहाँ पर जैसे कॉर्नफ्लेक्स हैं, दलिया है, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर अरेंज कर दी हैं। और यहाँ पर जो टॉल बॉक्सेस हैं वो मैंने पीछे रखे हैं और जो उससे छोटे हैं वो आगे रखे हैं। इस तरह से काफ़ी इजी हो जाता है इन्हें निकालना और यूज़ करना। इस कैबिनेट में जैसे मेरे पास जगह बच रही है तो कुछ फ्लावर हैं जो ब्रेकफास्ट में ही यूज़ होते हैं, जैसे राइस फ्लावर, मैदा, ये सारी चीज़ें, तो उसको मैं सेपरेट सेक्शन में डाल रही हूँ। मतलब एक तरफ मेरे रहेंगे अनाज और एक तरफ रहेंगे आटे। तो इस तरह से मैं इस सेक्शन को अरेंज कर रही हूँ।
ये कैबिनेट की दो जो सेल्फ हैं वो मैंने रेगुलर बेसिस पे यूज़ होने वाले आइटम्स रखे हैं जो मैं फ्रीक्वेंटली यूज़ करती हूँ। इसके बाद की जो दो सेल्फ हैं वो मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है झुकने में, तो मैं ये ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने वो सामान रखा है जो कि मुझे ज़्यादातर तब निकालना होता है जब मुझे रिफ़िल करना होता है अपना कोई कंटेनर। तो यहाँ पर एक में मैंने स्नैक्स आइटम रखे हैं, एक में नूडल्स वगैरह के जो पैकेट हैं एक्स्ट्रा वो मैंने इसमें रखे हैं। तो इस तरह से ये कम मुझे यूज़ करने हैं तो वो मैंने नीचे रखे हैं। इसी तरह से आटा, चावल, ये सारी चीज़ें भी आप एक जगह रखें ताकि वो organize लगे। तो यहाँ पर ये बिल्कुल गैस के नीचे एक कैबिनेट है और उसमें सेल्फ नहीं है बिल्कुल भी, तो उसमें मैंने रखा है आटे का कंटेनर और ये है चावल के। ये भी मैंने टपरवेयर के स्टैकेबल कंटेनर यूज़ किए हैं। तो इस तरह से इन कंटेनर में टेन के जी राइस और टेन के जी आटा आराम से आता है। कुछ यहाँ पर मिश्री, जैगरी पाउडर जो मिसलेनियस आइटम घर में होते हैं, बूंदी वगैरह, वो मैंने ये सेल्फ एक यूज़ की है, उसमें रखे हैं। इस कंटेनर के पीछे दो प्लास्टिक के कंटेनर और मेरे पास हैं, उसमें मैंने कुछ मसाले रखे हैं जो एक्स्ट्रा पैकेट हैं वो मैंने यहाँ पे रखे हैं। तो ये भी रेगुलर यूज़ नहीं होते हैं तो पीछे रखे हैं। जो मसाले हैं वो मैं ग्लास कंटेनर में सारे रखती हूँ, जो मैं घर पर भी बनाती हूँ या फिर जो खड़े मसाले मेरे पास होते हैं तो वो मैंने यहाँ पर इस तरह से रखे हैं। ये हेक्सागोनल कंटेनर मैंने अभी कुछ दिन पहले ही मंगवाए थे, तो इसमें सारे जो मसाले हैं मेरे वो मैंने रखे हैं। कुछ मैं रीयूज़ कर लेती हूँ जैम वगैरह की बॉटल, तो उसमें भी मैंने इसी तरह से लेबल करके ये कंटेनर रखे हुए हैं। चलिए आपको फाइनल दिखाती हूँ कि अब कैबिनेट कैसी लग रही है, जो पहले रैंडम स्टफ़ से मेरी भरी हुई थी, और ये काफ़ी इजी है एक्सेस करने के लिए। तो सारी चीज़ें इस तरह से organize हो चुकी हैं। तो फर्स्ट कैबिनेट में है सारी दालें, सेकंड में सारा ब्रेकफास्ट रिलेटेड आइटम्स, थर्ड में है जो पैक्ड आइटम है वो, और लास्ट कैबिनेट में भी मैंने कुछ उसी तरह का रैंडम स्टफ़ रखा है जो मेरे पास एक्स्ट्रा रहता है। साथ ही यहाँ पर एक ये बास्केट मैंने रखी है जिसमें बेकरी रिलेटेड जो भी स्टफ़ मेरे पास होता है वो मैंने एक जगह इस तरह से रख दिया है। तो ये काफ़ी organize हो गई है पूरी कैबिनेट। तो इस तरह से मैंने अपनी ये pantry organize कर दी है ताकि फंक्शनल रहे। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट में लिखिएगा। आपके लिए हेल्पफुल रहा तो भी आप ज़रूर बताइएगा, और आपके कोई सजेशन हो मेरे लिए ताकि मैं और भी फंक्शनल इस pantry यूनिट को अपनी बना पाऊँ तो आप ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा जान के। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.